तो हलो दोस्तों आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है जैसा कि दोस्तों बिहार में जब से जनगड़ना हुई है यह आकड़े लगाये जा रहे थे कि जो रारक्षन है इस रारक्षन को बढ़ाया जाएगा जैसा कि नितीज कुमार ने इसको लेकर के सदन में बोला अब है अब इस आरक्षन को क्या कर दिया जाएगा आपका बढ़ा दिया जाएगा लेकिन किसको कितना आरक्षन बढ़ाया जाएगा और इससे पहले किसको कितना आरक्षन मिलता था उसकी जो है बात आज की वीडियो में आप लोगों से करने वाले हैं तो जैसा कि दोस्तो दोस्तों आप लोगों का 50 प्रतिसत था इस 50 प्रतिसत में इस 50 प्रतिसत में आपके पिछड़ी अनसुचित जाती अनसुचित जन जाती थे सब आते थे और इसके बाद जो आपका था प्लस में आपका EWS का था EWS का जो आपको 10% मिलता था अब दोस्तों अगर मैं इस 50% की बात करूं इस 50% में किसको कितना रक्षा मिलता था तो इसमें दोस्तों आप लोगों का अती पिछड़ा अती पिछड़ा तो अती पिछड़ा जो था दोस्तों वो आप लोगों का था 18% और जो पिछड़ा वर्ग था वो आप लोगों का पिछड़ा जो वर्ग था उनको मिलता था दोस्तों 12% इन दोनों को अगर मिला करके देखा जाये तो ये कितना था आपका 30% था अजिसमें आपका दोस्तों अगर हम बोलें अन्सुचित जाती किसका अन्सुचित जाती अन्सुचित जाती का जो अरक्षन था दोस्तों वो आपका था 14% और अन्सुचित जन जाती अन्सुचित जन जाती इनकी बात करें दोस्तों इनको आरक्षन मिलता था 1% 1% आरक्षन मिलता था और जिसमें पिछडे वर्ग की जो महिला थी जिसमें क्या दोस्तों आपका पिछडे वर्ग की जो महिला थी इनका जो आरक्षन था दोस्तों वो आपका था तीन परसेंट तो इस कुल मिलागर के इस तरीके से दोस्तों आप लोगों के आरक्षन थे जिसमें आपका अगर देखें तो देखें अती पिछडावर्ग और पिछडावर्ग इन दोनों के मिला दिया जाए तो यह 30 परसेंट था और अन्सुचित जाती का जो आपका था यह 16 परसेंट था अन्सुचित यह जन जाती के अगर देखा है तो एक परसेंट था और पिछडावर्ग की जो महिला था वो 3 परसेंट था अब जो नितीज सरकार है बिहार की सरकार है उसने क्या किया है दोस्तों यह जो आरक्षन है जो आप लोगों का यह 30% आरक्षन है इसको बढ़ा करके वो 73% कर देना चाहती है दोस्तों कितना 43% यही यह 18 और 12 यह 30% है इसको बढ़ा करके कितना चाहती है देखिए 43% यानि कि जिसमें दोस्तों ये वाली जो आपके पिछड़े वर्की ये जो महिला आपको दिख रही है ये महिलाओं को इसमें सामिल किया जाएगा मतब इनको हटा दिया जाएगा तो ये आपका 43% हो गया और अनसुचित जाती का जो है दोस्तों ये जो आपका अनसुचित जाती का है इस अरक्षन 14% से आपका 20% कर देना जाती है उसका अनुमान है कि इसको 20% बढ़ाएंगे और ये आपका अनसुचित जो जाती है इसको दोस्तों आपका 2% और ये जो आपका महिला है अब इस महिला को दोस्तों आप लोगों का इसी 43% plus 20% plus 2% यह हो गए दोस्तों तो अगर इनको हम मिलाएंगे 43 और यह 2 45 और 20 कितना हो जाएगे दोस्तों आपका 65% यह आपका आरक्षन हो गया अब 10% जो आप लोगों का था दोस्तों EWS का इसमें कोई छेड़का नहीं करने उन्होंने बात नहीं की है तो टोटल आपों का आरक्षन kया हो जाएगा 75% हो जाएगा यह जो आरक्षन है इस तरीके से तोटल आपका कितने % हो गया है 75% हो गया है oftentimes अगर हम बात करें दोस्तों कि अब जो जनगड़ना हुई थी उस जनगड़ना के अनुसार किस जाती की कितनी जनसंख्या थी तो उसकी अगर हम बात करें दोस्तों जाती जनगड़ना हुई थी उस जनगड़ना में अगर हम देखें तो इस जनगड़ना में अगर हम बात करें देखिए तो सामाने के किसमे दुखे सामाने तो सामाने वर्ग के लगभग दोस्तों आबादी जो थी आपकी 15.5 दो प्रच्छत के लगभग थी दोस्तों और अगर हम बात करें यस्टी की इनकी आबादी 1.68 प्रच्छत यसी की अगर आबादी की हम बात करें दोस्तों तो आपका 19.65 प्रतिसत और पिछडा वर्ग और अगर हम पिछडा वर्ग की अगर बात करें तो इसकी आबादी दोस्तों 27.12 प्रतिसत और अती पिछडा वर्ग कि अगर हम बात करें तो इसकी आबादि 36.01 प्रतिसत तो इन ही दोनों को अगर हम कमबाइन करें दोस्तों इनको मिला करके हो जाता है आपका लगभग तिरसल प्रतिसत तो ये कुल मिला करके आपका मोटी मोटा हिसाब है दोस्तों तो इसी को लेकर के निती सरकार ने आरक्षण में जो है बढ़ोती करने की मांग की है तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यस्टी की आबादी कितना है दोस्तों एक दसमलों 6-8 है इसी को 2% आरक्षण देने की बात कर रहे हैं एक से बढ़ा करके और यह जो है पहले जो आरक्षण मिलता था उस आरक्षण को बढ़ा करके इसमें इतना कर दिये हैं और इसमें जो है इनकी आवादी है इसमें आपको 10% आरक्षण पहले मिलता था दोस्तों तो इसी तरीके से दोस्तों आपनों के आरक्षण देने का जो है नितीस सरकार ने य आगे क्या होता है यह प्रस्ताव पारित हो जाता है या नहीं हो पाता है उसको आगे देखना होगा आपकी क्या राय है आप क्या सोचते हैं कमेंड करके आप जरूर बताईएगा जैहिंद